हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल EazyCodes पर। तो आज हम देखेंगे कि visual studio Code को हम वेब डेवलपमेंट में कैसे यूज़ कर सकते हैं। लाइक आपने कई सारे एडिटर्स देखे होंगे, आपने सबलाइम टेक्स्ट एडिटर देखा होगा, नोटपैड प्लस प्लस देखा होगा एंड आपने कोड ब्लॉक भी देखा होगा। तो उसमें हम कोडिंग कर सकते हैं। आ, जितनी भी हमारे वेब डेवलपमेंट में कोडिंग लगती है लाइक CSS, JavaScript, ये सब की हम उसमें भी कोडिंग कर सकते हैं। बट जो एडवांस टेक्नोलॉजी है visual studio, इसमें हम करेंगे तो काफ़ी ईजिली वे से हमारा जो वेब पेज है आसानी से क्रिएट हो सकता है और हमें इसमें काफ़ी सारे हिंट भी मिल जाते हैं। तो वो सब चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, क्या बेसिक्स हैं इसके, ये सब बताऊंगा। सबसे पहले हम देखते हैं इसका इंस्टॉलेशन, और उससे पहले मैं आपको मेरे चैनल के बारे में बता देता हूँ। तो ये देखिए, मेरे यहाँ एक चैनल है इजी कोड नाम का। तो यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं लेटेस्ट वीडियो को लेने के लिए। और यहाँ पर मैं कई सारी वीडियो क्रिएट करता रहता हूँ। लाइक मैंने यहाँ पर HTML के ऊपर वीडियो क्रिएट किया है और मैंने वेबसाइट के ऊपर भी क्रिएट किए बहुत सारे वीडियोस। तो यहाँ पर आप वेब डेवलपमेंट से रिलेटेड वीडियोस देख सकते हैं और जो भी आपको डाउट है वो आप कमेंट करें, मैं उसको सॉर्ट आउट करूँगा। ठीक है, तो चलिए आज देखते हैं हम visual studio को कैसे इंस्टॉल करते हैं। तो सबसे पहले मैं जाता हूँ यहाँ पर टास्क बार में एंड देन यहाँ पर मैं डालता हूँ visual studio download. ठीक है, इतना डालना है आपको। और जो आपको फर्स्ट साइट दिख रही है visual studio dot Microsoft dot com, इस पर क्लिक कर दें। आप जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हैं, लाइक मैक कर रहे हैं या लिनक्स कर रहे हैं या विंडो कर रहे हैं, किसी के लिए भी कर रहे हैं, तो यहाँ से आप कर सकते हैं इंस्टॉल ईजिली। एंड यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कम्युनिटी वर्जन, यहाँ पर आपको प्रोफेशनल वर्जन दिख रहा होगा एंड यहाँ पर आपको नीचे यहाँ पर दिख रहा होगा visual studio code free download. ठीक है, तो यहाँ पर आप जाके इंस्टॉलर, यूज़र इंस्टॉलर को क्लिक करके 64 बिट के लिए कर सकते हैं। अब मैं 64 का इसलिए कर रहा हूँ, मेरे को यहाँ सौ भी 64 का इसलिए कर रहा है क्योंकि मेरा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो 64 बिट का है। आपको यदि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं पता है तो सिंपल है, विंडो एंड प्रेस करें विंडो पाउस ब्रेक की एंड देन आपको आपके जितना भी आपके पीसी के बारे में वो सब चीज़ें पता लग जाएगी। तो यहाँ देखिए लिखा है 64 बिट। ठीक है, तो इसलिए मैं 64 का यहाँ पर इंस्टॉल करता हूँ। तो वैसे मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा है, यहाँ आपको बता देता हूँ मैं कि कैसे इंस्टॉल करना है।
तो यदि ये यहाँ इंस्टॉल नहीं होता हो तो यहाँ आप डायरेक्ट डाउनलोड लिंक पे भी क्लिक कर सकते हैं। लाइक जैसे कि मेरे पास ऑलरेडी है एक वर्जन, तो ये अगर मैं करता हूँ तो देखिए मैं यहाँ पर सेव पे क्लिक कर सकता हूँ। और लाइक आपको कहीं भी करना है, लाइक दिस पीसी में करना है तो आप वो चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ मैंने इस पर क्लिक कर दिया एंड सिक्सटी एम बी का है अप्रॉक्स, तो आप देख लें, इसको कर लें। मैं यहाँ कैंसिल कर देता हूँ। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, अप्लाई करते जाना है, नेक्स्ट करते जाना रहेगा। बहुत आसानी रहती है इंस्टॉल करने में, तो कोई दिक्कत नहीं आती है। मैं आपको यूज़ करना बताता हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं जाता हूँ अपने visual studio code में। तो सबसे पहले मैं यहाँ डालता हूँ वी आई एस, ठीक है। तो यहाँ पर मैं गया एंड रन एस एडमिनिस्ट्रेटर कर दिया। तो रन एस एडमिनिस्ट्रेटर करते हैं तो ये परमिशन मांगता है पहले, तो हमने यस कर दिया एंड देन बस थोड़ी देर में ही ओपन हो जाएगा जी। तो ये देखिए ये ओपन हो गया, थोड़ा वेट करना पड़ता है इसके लिए, ठीक है। तो इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है एंड यहाँ पर मेरी जो पुरानी फ़ाइल है वो ओपन हुई दिख रही है यहाँ पर। तो जो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी पहले जो भी चीज़ें मैंने यहाँ पर की थी, तो यहाँ पर मैंने HTML की फ़ाइल है, यहाँ CSS की फ़ाइल है। तो यहाँ पर देख लीजिए आप, यहाँ पर आपको ये अलग-अलग कलर में भी दिख रहे होंगे। CSS की फ़ाइल अलग कलर की दिख रही होगी, HTML की फ़ाइल अलग कलर की दिख रही होगी। तो इस प्रकार से आप कैसे करेंगे, तो इसमें कुछ नहीं है। आ, या देखिए यहाँ पर और भी काफ़ी अच्छी चीज़ें, लाइक मैं सबलाइम टेक्स्ट एडिटर ओपन करता हूँ। तो सबसे पहले मैं इसको सेव करता हूँ इस फाइल को। HTML का मैं कोड रन करना चाहता हूँ, तो सबसे पहले मैं इसको सेव करूँगा S dot H T M L से, ठीक है। HTML से इसलिए कर रहा हूँ बिकॉज मेरे को HTML का कोड लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर अपन क्या करते थे, यहाँ पर अपन लिखते थे HTML, ठीक है, और इंटर प्रेस कर देते थे, तो ऐसा लिखा आ जाता था, इतना लिखा आता था। इसको मैं जूम करता हूँ, ठीक है, तो ऐसा लिखा आ जाता था। तो आ, इतना ही लिखा आता था, इसमें काफ़ी ज़्यादा नहीं लिखा आता था। बट हम सबलाइम टेक्स्ट एडिटर में हम देखेंगे कि कैसे यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले मैं एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ। तो यहाँ पर जाता हूँ न्यू फाइल में एंड इसको मैं जो सेव करता हूँ उसको मैं कर देता हूँ S dot H T M L से, ठीक है। सिंपल मैं S dot H T M L कर दे रहा हूँ आपको समझाने के लिए, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर ये इसका लोगो भी आ गया, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, बस एक्स, यहाँ पर एक्सेलरेशन मार्क लगाना है एंड देन एंटर करना है, ठीक है। पूरा आपको कोड दिख जाएगा, आपको कोड पूरी तरह से दिखाता हूँ मैं, देखिए ठीक है। तो ये आपको शो हो रहा होगा, तो ऐसे आप कोड लिख सकते हैं इसमें, ठीक है। तो बहुत इजी था ये, तो इसमें कुछ खास है नहीं। डॉक्यूमेंट में आपको, डॉक्यूमेंट में आपको जो भी लिखना है, लाइक मैं लिख देता हूँ अपना नाम, <laughs> टाइटल लिखना था मेरे को तो मैंने अपना नाम लिख दिया है। और यहाँ पर मैं लाइक एच वन टैग लगा देता हूँ। एच वन टैग में देखिए अब इसमें क्या हुआ, आ, मैंने यहाँ से इसको हटाया, एच वन लिखा, एच वन टैग लिखा और ये ऑटोमेटिक क्लोज हो गया, हेलो गाइस, ठीक है, जी वाई यू एस, ठीक है, सॉरी जी वाई यू एस, ठीक है। तो ये लिख दिया मैंने। अब इसको मैं रन करता हूँ तो देखिए यहाँ पर आपको नीचे दिख रहा होगा गो लाइव। तो इसमें क्या होता है, अब मैं इसको थोड़ा छोटा करता हूँ सबसे पहले तो, लाइक एक सेकेंड वेट करें, ये मैंने छोटा कर दिया इसे। एंड यहाँ से मैं इस पर आता हूँ और ठीक है, अब मैं यहाँ पर क्रोम खोल लेता हूँ, ठीक है। क्रोम में इसलिए खोल रहा हूँ, देखिए क्या होगा यहाँ पर क्रोम पे मैं डायरेक्ट यहाँ जैसे कि यहाँ लिखा है गो लाइव, तो लाइव में गया, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर Live Server चालू हो गया और उस पर लिखा आ गया हेलो गाइस, ठीक है। तो हेलो गाइस सब मेरा यहाँ लाइव चल रहा है। देखिए अब मैं यहाँ पर जैसे कि मैंने गाइस लिखा, फ्रेंड भी लिख दिया, ठीक है, F R I E N T, ठीक है, फ्रेंड लिख दिया। अब इसको कंट्रोल एस से सेव किया एंड देखिए यहाँ पर चेंज हो गया, ठीक है। तो ये इसका बहुत ज़्यादा एडवांटेज है कि हम लाइव कर सकते हैं, इसको लाइव बता सकते हैं कि कैसा ये काम कर रहा है, ठीक है। तो ऐसा हम इजीली कर सकते हैं, ओके। और आपको अब ये पता नहीं चल रहा होगा कि ये ऐसे कैसे आए, तो बहुत इजी है। यहाँ पर आपको ये दिख रहा होगा इसमें extension लिखा है, एक्सटेंशंस, ठीक है। तो इस पर क्लिक करना है आपको, ओके। एंड यदि आपका Live Server चल नहीं रहा है, यहाँ ऑप्शन नहीं आ रहा है Live Server का, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको यहाँ पर सबसे पहले सर्च करना है लाइव एस ई आर, ठीक है, Live Server आपको सर्च करना रहेगा सिर्फ, ठीक है। तो यहाँ पर जो Live Server ये सेकंड वाला है, रिचविक, रिचविक देव वाला, तो इसको आप इंस्टॉल कर लें, ठीक है। इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये देखिए मैं डिसेबल कर सकता हूँ, अनइंस्टॉल कर सकता हूँ, बट इंस्टॉल नहीं कर सकता बिकॉज मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा है, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको लाइव कर लेंगे तो यहाँ पर आपका ऑप्शन आ जाएगा Live Server का एंड आप लाइव कर सकते हैं। अब इसमें काफ़ी सारी चीज़ें आप कर सकते हैं, लाइक मैं और बता देता हूँ आपको। यहाँ मैं एक बी टैग ले लेता हूँ, इसमें लिख देता हूँ सुमित, ठीक है। तो ये देखिए, ठीक है, ये स्मॉल आया, ये हेडिंग है एच वन टैग, इसलिए हेडिंग थोड़ा लाइट आया, ठीक है। और भी चीज़ें लाइक मेरे एक्सटेंशंस आप देखेंगे, यहाँ पर इसको मैं हटाता हूँ। तो मैंने जो इंस्टॉल किए हैं यहाँ पर आपको लिस्ट दिख रही होगी। तो अभी मैंने ज़्यादा कुछ इंस्टॉल नहीं किया, जावास्क्रिप्ट के लिए मैंने ये बेबल किया है और ई एस सिक्स किया है मैंने। एंड यहाँ पर मैंने मटेरियल आइकन, अब मटेरियल आइकन क्या होता है, जैसे कि आपकी कोई फ़ाइल है तो उसका जो फोल्डर टाइप कैसा रहेगा वो बताएगा, फोल्डर का अलग होता है, फाइल का अलग होता है, वो सब चीज़ें। और विजुअल कलर पिकर, अब कलर पिकर में क्या होता है मैं वो बताता हूँ। और V S code icon, V S code icons बहुत सिंपल है, देखिए इसको मैं हटाता हूँ एंड इसको मैं करता हूँ। देखिए यहाँ से अपनी फ़ाइल जितनी भी है वो ओपन हो गई, ठीक है। और यदि आपको न्यू फाइल क्रिएट करना है, लाइक मैं इसको हटाता हूँ, इसको भी हटा देता हूँ। एंड लाइक मैंने यहाँ पर एक फ़ाइल क्रिएट की, न्यू न्यू पे गया और यहाँ पर मैंने फ़ाइल क्रिएट की लाइक डेमो, ठीक है, डेमो फाइल क्रिएट की मैंने। एंड इसको मेरे को visual studio में ओपन करना है, तो बहुत इजी है। फाइल में जाएं, फाइल ओपन करना है तो फाइल के ओपन फाइल करें, एंड फोल्डर ओपन करना है तो ओपन फोल्डर करें, ठीक है। तो ओपन फाइल करनी है मेरे को, सॉरी <laughs> फोल्डर करना है तो फोल्डर पे जाऊंगा मैं, ठीक है, बिकॉज मैंने फोल्डर क्रिएट किया है। तो मैं जाता हूँ डेस्कटॉप पे, एंड डेस्कटॉप पे जाके जो मेरा डेमो है उस पर मैं क्लिक करता हूँ और सिलेक्ट फोल्डर कर देता हूँ, तो ये मेरा ओपन हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ईजिली ओपन हो जाता है, थोड़ा टाइम लेता है ये। और ये वेलकम वाला पेज है, इसको हटा दें, कोई ज़रूरत नहीं रहती इसकी, ठीक है। तो अब मैं अपनी जो पुरानी फ़ाइल है उसको मैं ओपन कर लेता हूँ सबसे पहले। तो मेरा पुराना फ़ाइल जो था मेरा ओपन फोल्डर में जाता हूँ, आपको फिर से बता देता हूँ, तो बहुत सिंपल है। तो मेरा जो पुरानी फ़ाइल है मेरी डी ड्राइव में है जैम्प फोल्डर। अब जैम्प आप समझते ही होंगे, आ, हमें सर्वर से कनेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है जैम्प का भी, ठीक है। आ, आगे हम सब देखेंगे, बट अभी जो मैं दिखा रहा हूँ वो देखें। तो यहाँ पर मैं जाता हूँ, मेरा फोल्डर का नाम, हाँ सिंपल वेब प्रोजेक्ट, ठीक है। तो यहाँ पर मैं गया एंड सॉरी इसको ही मैंने को सिलेक्ट करना था, ठीक है। तो इसको मैंने ओपन कर लिया, ठीक है। तो ये मेरा फाइल ओपन हो गया। एंड देन यहाँ पर आपको ये लोगो दिख रहे होंगे, तो ये उसके लिए दिख रहे हैं क्योंकि आइकन वी एस आइकन। तो सिंपल है, आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर जाके वी एस आइकन कर देना, आइकन, ठीक है। तो आपको आ, वो सजेस्ट देने लगेगा, नहीं देगा आ, तो वी एस कर दें, सिंपल है, आइकन, ठीक है, आइकन कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर वी एस आइकन का आ गया और मटेरियल आइकन का भी आ गया। तो ऐसे आप इजीली कर सकते हैं। एंड इसके अलावा मैं आपको बताता हूँ, ये देखिए यहाँ पर आपको ये सब फाइलें अलग-अलग दिख रही हैं। यहाँ पर कूल शैडो इफेक्ट दिख रहा है, ठीक है, सब चीज़ यहाँ दिख रही है आपको। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें आप लाइक हाँ मेरे को आपको बताना था कि इसमें आप कलर कलर पिकर का मैंने आपको बताया था। तो यहाँ मैं HTML फाइल में जाता हूँ, CSS फाइल में। तो यहाँ देखिए आपको फाइल दिख रही होगी मेरी, यहाँ आर जी बी ये दिख रहा होगा, रेड ग्रीन ब्लू। तो देखिए ये कलर पिकर जैसे ही मैंने उस पर किया होवर एंड देन देखिए इसको मैंने सेलेक्ट किया एंड देन यहाँ पर कलर पिकर का ऑप्शन आ गया। तो आप डायरेक्ट यहाँ से कलर पिक कर सकते हैं। जैसे कि आ, मैंने यहाँ किया क्लिक, ठीक है, इसको सिलेक्ट किया एंड यहाँ से मैं गया एंड यहाँ पर मैंने इसको क्लिक कर दिया तो ये चेंज हो जाएगा, ठीक है। जैसा भी आपको चेंज करना है वैसा आप कर सकते हैं इजीली। और इसको मैं सेव कर देता हूँ और इसको भी रन करके दिखा देता हूँ कि ये मेरी फ़ाइल है कि नहीं। लाइक गो सर्वर पे गया मैं, गो लाइव पे, एंड यहाँ पर मेरा ये जो फाइल है रन होने लगा, ठीक है। तो ये भी मैं आपको क्रिएट करना दिखाऊंगा काफ़ी ईजिली वे से, ठीक है। तो बहुत ईजी हो जाएगा आपके लिए, बस आप ये visual studio को download कर लें, ठीक है। तो ये सब मेरी फ़ाइल है, CSS की फ़ाइल, HTML की फ़ाइल और ये भी HTML की फ़ाइल, ठीक है। और ये पी वाई, पी वाई मतलब Python की फ़ाइल है, ठीक है जी, कुछ नहीं है। तो इसमें हर चीज़ आप कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ मैंने Python की फ़ाइल पे करा तो यहाँ पर ये रिकमेंडेड देने लगा मेरे को कि ये वाला extension की ज़रूरत है आपको, ठीक है। तो यहाँ पर आप इंस्टॉल कर सकते हैं जो भी आपको ज़रूरत रहेगी। अभी मैं छोड़ दे रहा हूँ इसको। और ये PNG फाइल, ठीक है। तो PNG फाइल भी यहाँ ओपन कर सकते हैं, बट अपन नोटपैड में नहीं ओपन कर सकते, लाइक मैंने यहाँ ओपन कर ली, ठीक है। तो ये था मेरा visual studio को download करना, कैसे इंस्टॉल करना और कैसे यूज़ करना। और कोई भी प्रॉब्लम आए आप मेरे को कमेंट करें, मैं उसको सॉर्ट आउट करूँगा, ठीक है। Bye bye, take care.